हिंदुधर्म में कई ऐसे रिती रिवाज है कई ऐसे तेवता है जिनकी पूजा करने से मन वंचित फल की प्राप्ति होती है हिंदुधर्म में एक ऐसे भी देवता है जो अपने कर्म के एसाब से सभी को आशिरवाद देते हैं देया शनी महाराज की चीज़ पर दया की देश्टी पढ़ जाए वो रंग से भी राजा हो जाता है उनको विशय शर्ड तीन देवताओं का पूजन फिल्मन चाहिए अईए उर्चन के जोते सासरा से यानते हैं वो कौन से देवता है च्षाया मारतंड संभुतं तम नमामी शनी शर्म शनी महाराज न्याए के देवता है न्याए प्रिये है वो तो न्याए ही करते हैं लेकिन जब उनका समय आता है ड़्या आता है या साड़े साती आती है तो मनिश्य को कष्ट भी होता है ऐसे में हनुमान जी की आराधना स्रेष्ट मानी गई है और शिवजी की आराधना से भी शनी महाराज जो है वो शांती प्रदान करते हैं इसी प्रकार से भगवान स्री कृष्ण की आराधना यदि कोई व्यक्ति करता है तो उसको भी विशेश फल की प्राप्ति होती है और शनी की प्रहार से या शनी महाराज के प्रकोप से बचा जा सकता है इसके पीछे एक पौराणिक कता है कि भगवान स्री कृष्ण की आराधना के लिए कोशी कला छेत्र में मतुरा में स्री शनी महाराज ने स्री कृष्ण की आराधना करी और वहाँ पर भगवान स्री क्रश्ण ने उनको कोयल के रूप में दर्सन दिये और प्रसन्न होकर वर्दान दिया कि जो तुम्हारे प्रकोप से बचने के लिए मेरी आराधना करेगा तो उसको शिग्र ही मेरे आशिरवाज से शांति की प्राप्ति होगी ऐसा पुराणिक महत्व मिलता है पुराणों में ऐसा विवरन आता है इसलिए भगवान स्री क्रश्ण की सेवा करके श्री भगवान स्री क्रश्ण के आराधना करके भी शनी महाराज के प्रकोप से बचा जा सकता है हनुवान जी महाराज के पूजन से हनुवान जी महाराज को चूला चड़ाने से शनीवार को हनुवान जी महाराज को चार मुखे जो दीपक होते हैं उसके द्वारा भी शनी महाराज के प्रकोप से बचा जा सकता है सनीवार के दिन भगवान शिवजी को तांबे के लोटे में काली तिल मिला करके चड़ाने से जल चड़ाने से भी शनी के प्रकोप से शांती प्राप्त की जा सकती है सनी महाराज को सब प्रसन्न करते हैं और सनी महाराज प्रसन्न होते भी है सनी महाराज जब प्रसन्न होते हैं तो व्यक्ति का सारा संकट दूर हो जाता है जै शनी देव